डे थर्टीन का व्लॉग काफ़ी लेट हो गया क्योंकि मैं दो तीन दिन से आउट ऑफ स्टेशन थी और मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लग पा रहा था कि मैं वॉइस ओवर कर पाऊँ या मैं वीडियो एडिट कर पाऊँ। और मैं दिल मन ही मन मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं आप लोगों से बात नहीं हुई है, मैं बहुत मिस कर रही हूँ। और बहुत सारे लोगों ने मैसेजेस भी मुझे भेजे कि हाँ वीडियो व्लॉग्स नहीं आ रहे हैं, ज़ोमैटो सीरीज़ भी बंद हो गई है। ज़ोमैटो सीरीज़ अभी चार पाँच दिन से मैंने ज़ोमैटो को ऑफ़ रखा हुआ था because मैं थी ही नहीं। तो ज़ोमैटो में काम करने का ये थोड़ा सा फ़ायदा रहता है कि आप उसको कहीं आपको जाना है तो आप उसको ऑफ़ करके जा सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होती है। तो मैंने उसको ऑफ़ किया हुआ था। डेफिनेटली सब कुछ कंटिन्यू होगा, मैं वापस आ गई हूँ, आप व्लॉग्स भी कंटिन्यू होंगे, ज़ोमैटो सीरीज़ भी कंटिन्यू होगी। तो यहाँ पे ये एक मेरा जाने से पहले का केक था, ये वन के जी केक था और जिसको मैंने यहाँ पे उसको क्लाइंट को स्पेसिफिकली वनीला केक में ये डार्क चोको चिप्स चाहिए थे तो मैंने वो ऐड कर दिए थे। और वन के जी केक था, सिक्स इंचज़ के टिन में मैंने बेक किया और मैं इसको लेयर कर रही थी। तो ये केक पर्सनली मुझे इतना ज़्यादा सुंदर लग रहा था ना बनने के बाद, बहुत ज़्यादा सुंदर, और इसीलिए मैंने इसको वाइट बेस में बनाया है, एम डी एफ बेस में। और यहाँ पे मैं इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग भी कर रही थी। तो मैं इस बार मैं पाइपिंग बैग से फिल कर रही थी क्योंकि इस केक में बहुत ज़्यादा परफेक्ट फिनिशिंग चाहिए थी मुझे साइड में। और मैं इसके बाद मैंने with the help of scraper इसको अच्छे से स्क्रैप ऑफ किया। तो जब भी मैं पाइपिंग बैग से साइड पे क्रीम लगाती हूँ ना, तो पहले मैं पैलेट नाइफ से उसको अच्छे से स्प्रेड करती हूँ, उसके बाद मैं स्क्रैपर का यूज़ करती हूँ। तो परफेक्ट फिनिशिंग जैसे ही आ गई थी उसके बाद मैंने इसकी आगे की डिज़ाइनिंग स्टार्ट की। तो ये केक में मैंने किसी भी कटर का यूज़ नहीं किया, किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं किया डिज़ाइनिंग में। तो मैंने एक स्टिक ले ली थी और उसी से मैंने इसके डिज़ाइन को बनाया। तो जिस तरह से मुझे क्लाइंट ने इमेज भेजी थी उसी तरह से मैंने इसको बनाना स्टार्ट कर दिया। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि मैं कौन सा केक बना रही हूँ। येस, मैं एक रेनबो थीम का केक बना रही थी और मैं वुडन स्टिक से ही मार्किंग करके बना रही थी। इससे बहुत ही परफेक्ट हो जाता है। और कलर्स मैंने वो लिए थे जो मुझे क्लाइंट ने इमेज भेजा था। तो यहाँ पे पहले मैंने ऊपर वाली साइड पे बनाया because नीचे वाली साइड पे रेनबो बनाने के लिए मुझे थोड़ा सा स्पेस को भी देखना था कि कितनी स्पेस बचेगी, उसके अकॉर्डिंग मुझे बनाना था। तो as client image pink, yellow, white, turquoise, मतलब मैंने ऐसे ही ले लिया था। और इन उसके बाद जब मैंने नीचे रेनबोज़ बनाए ना, तो इन दोनों रेनबोज़ के बीच में एक नीचे मैंने रेनबो बना दिया था। मतलब ओवरऑल लुक बहुत अच्छा मैंने कर दिया था। फिर मैंने ये पर्पल बना दिया और उसके बाद मैंने विदाउट एनी नोज़ल इसमें क्लाउड्स भी बना दिए थे साइड्स पे। और ऊपर से मैंने एन थ्री नोज़ल ली थी नूर की ऊपर वाले शेल्स के लिए। तो ऊपर डार्क पर्पल था, डार्क टर्क्यूज था, डार्क पिंक था और ऊपर जो मैंने नूर की नोज़ल यूज़ की थी एन थ्री। तो ये मेरा केक का फाइनल लुक रेडी होने वाला था। तो नीचे के जो रेनबोज़ थे ना, उसमें बहुत दिक्कत हो रही थी बोर्ड पे रख के, तो मैंने केक को हाथ में पकड़ के छोटे छोटे शेल्स बनाए and final look was amazing. Client को बहुत अच्छा लगा। तो I hope आपको भी अच्छा लगा होगा आज का व्लॉग, आज का केक अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching and thank you so much for waiting and thank you so much for loving. Bye bye, take care.